Friends welcome back our YouTube channel way on science और हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं फ्रेंड्स class 10th का भूगोल, जो कि चैप्टर है इकाई तीन उद्योग निर्माण है। फ्रेंड्स हम लोग सॉरी निर्माण उद्योग है। तो फ्रेंड्स इस चैप्टर का एक पार्ट जो है हम लोग पहले ही कर चुके हैं, जो कि बुक में चैनल में बुक का playlist बना हुआ है फ्रेंड्स, उसमें जाके आप पूरे बुक के चैप्टर को पढ़ सकते हैं। फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट हो जाता है हर लाइन बुक का, क्योंकि ऑब्जेक्टिव और जो शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन होते हैं बुक से ही आते हैं। और एनसीईआरटी कंप्लीट है आपका तो समझिए कि बहुत अच्छा है। एग्ज़ाम पैटर्न भी उस तरह का कर दिया है, सौ नंबर ऑब्जेक्टिव है और शॉर्ट और लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन रहता है। तो यहाँ पे हम लोग को ज़रूरत है कि यहाँ पे हम लोग का बुक क्लियर रहे और इसके बाद आंसर क्वेश्चन रिवीजन करने के बाद हम लोग मार्क्स एग्ज़ाम में अच्छा ला सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है रासायनिक उद्योग। रासायनिक उद्योग देश का आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण स्थान है। यह आकार में विश्व का बारहवां तथा एशिया में तीसरा स्थान रखता है। इस उद्योग का देश में तेजी से विकास हो रहा है। रसायन उद्योग को देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सब यहाँ पे संकेत दिया हुआ है, जहाँ जहाँ रसायन उद्योग है वहाँ वहाँ संकेत किया हुआ है। देखिए चित्र तीन पॉइंट छः है भारत रसायन उद्योग। देखिए यहाँ पढ़ते हैं फ्रेंड्स हम लोग है। यह तीव्र वृद्धि अकार्बनिक और कार्बनिक दोनों प्रकार के रासायनिक उद्योगों में दिखाई पड़ रही है। भारतीय अकार्बनिक रसायनों के अंतर्गत गंधक का तेजाब, इसका उपयोग उर्वरक, कृत्रिम रेशे, प्लास्टिक, गोंद, रंग, रोगन, डाई आदि के निर्माण में होता है। नाइट्रिक एसिड, क्षारित सामग्री, सोडा एश, जिसका उपयोग कांच, कागज, साबुन तथा वॉशिंग पाउडर बनाने में होता है तथा कास्टिक सोडा आते हैं। भारी कार्बनिक रासायनिक उद्योग के अंतर्गत पेट्रोलियम प्रमुख है। इनका उपयोग कृत्रिम रेशे, कृत्रिम रबड़, प्लास्टिक की वस्तुएं, रंग, रोगन तथा औषधियों के निर्माण में किया जाता है। अकार्बनिक रासायनिक उद्योग देश के विभिन्न भागों में फैले हैं, जबकि कार्बनिक रासायनिक तेल शोधक तथा पेट्रोलियम संयंत्रों के निकट स्थित है। कीटनाशकों के उत्पादन ने हानिकारक कीट पतंगे और खरपतवार को नियंत्रित कर कृषि में विशेष योगदान दिया है। औषधियों के उत्पादन में भारत विकासशील देशों में अग्रणी है। यह पूरे उद्योग का चौदह प्रतिशत उत्पादन करता है तथा निर्यात में भी इसका चौदह प्रतिशत का योगदान है। सकल घरेलू उत्पाद में इसकी भागीदारी तीन प्रतिशत है। अब देखते हैं फ्रेंड्स, हम लोग उर्वरक उद्योग के बारे में देखते हैं। भारत एक कृषि प्रधान देश है तथा मिट्टी की उपजाऊ शक्ति को बनाए रखने के लिए उर्वरक का उपयोग अनिवार्य है। भारत विश्व का तीसरा बड़ा नाइट्रोजन युक्त उर्वरक का उत्पादक है। भारत का पहला उर्वरक संयंत्र सन उन्नीस सौ छः ईस्वी में रानीपेट, तमिलनाडु में स्थापित किया गया, परंतु इस उद्योग का वास्तविक विकास सन उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय उर्वरक निगम द्वारा सिंदरी में संयंत्र स्थापित करने से हुआ। हरित क्रांति के कारण उर्वरकों की मांग बढ़ी है, जिसमें भारत के विभिन्न भागों में उर्वरक संयंत्र स्थापित करने के लिए मार्ग प्रशस्त किया है। गुजरात, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, पंजाब और केरल राज्य कुल उत्पादन का पचास प्रतिशत से अधिक उर्वरक का उत्पादन करते हैं। अन्य महत्वपूर्ण उत्पादक जो है आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, यहाँ राज्य लिखा हुआ है, राजस्थान, बिहार, महाराष्ट्र, असम, पश्चिम बंगाल, गोवा, दिल्ली, मध्य प्रदेश तथा कर्नाटक हैं। प्राकृतिक गैस की सहज सुलभता के कारण देश के विभिन्न भागों में उर्वरक संयंत्र स्थापित किए जा सकते हैं। भारत द्वारा 2006 से 7 में लगभग 150 लाख टन नाइट्रोज नाइट्रोजनी 50 लाख टन फास्फेटी तथा 20 लाख टन पोटासी उर्वरकों का उत्पादन किया है। पोटासी उर्वरक बनाने के लिए भारत को पोटेशियम आयात करना पड़ता है, मतलब कि बाहर के देशों से लाना पड़ता है। ये देखिए फ्रेंड्स, भारत भारत में उर्वरक संयंत्र संकेत के माध्यम से दिया हुआ है। देखिए जहाँ जहाँ संकेत दिया हुआ है वहाँ वहाँ उर्वरक संयंत्र स्थापित है। देखिए फ्रेंड्स, सब संकेत से दिया हुआ है, दिखाया गया है। चित्र है तीन दशमलव सात भारत उर्वरक संयंत्र। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हम लोग को पढ़ने के लिए सीमेंट उद्योग। आवास निर्माण एवं देश के ढांचागत क्षेत्र में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है। भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक देश है। भारत में कई तरह के सीमेंट का उत्पादन होता है, जैसे साधारण पोर्टलैंड सीमेंट, पोर्टलैंड पोजोलाना, Portland blast furnace, slag cement, oil well एवं सफ़ेद सीमेंट आदि। सीमेंट उद्योग के लिए कच्चा माल जैसे चूना पत्थर, कोयला, सिलिका, एल्युमिनियम और जिप्सम की आवश्यकता होती है। इसलिए यह उद्योग कच्चे माल के निकट स्थापित किया जाता है। नेक्स्ट फ्रेंड देखिए भारत सीमेंट उद्योग का यहाँ पे संकेत दिया हुआ है फ्रेंड्स। देखिए ये जो संकेत है, जहाँ यहाँ यहाँ सीमेंट का उद्योग है। देखिए ये सब जगह है। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स हम लोग चित्र था सात सीमेंट उद्योग का। पहला सीमेंट संयंत्र जो है 2004 सॉरी 1904 ईस्वी में चेन्नई में स्थापित किया गया था। इस उद्योग का विस्तार मुख्यतः स्वतंत्रता के बाद ही हुआ। आज देश में एक सौ उनसठ बड़े तथा 332 से अधिक छोटे सीमेंट संयंत्र हैं। 2008 में इनकी कुल उत्पादन क्षमता प्रति वर्ष सोलह सौ तिरासी लाख टन है। 2007 से 8 चूँकि भारतीय सीमेंट की गुणवत्ता उत्तम है, अतः दक्षिण और पूर्वी एशिया के देशों में इसकी बहुत अधिक मांग है। इस समय देश में प्रति वर्ष दो सॉरी बीस करोड़ टन से अधिक सीमेंट का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड, तैयार माल आधारित संरचनात्मक एवं उपकरण उद्योग, जिसमें कि पहला है परिवहन उपकरणउद्योग, जैसे इसमें रेलवे पढ़ने के लिए दिया, पढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड। भारत में रेलवे का जाल बिछा है। माल एवं सवारी गाड़ी के डिब्बों और रेल के इंजनों की बड़ी संख्या में मांग रहती है। अतः रेलवे इंजन, यात्री डिब्बे और माल डिब्बे का निर्माण का उद्योग बड़े स्तर पर विकसित हुआ है। आज हम रेलवे के भारी डब्बों का बड़े पैमाने पर निर्यात भी करते हैं। बड़ी लाइन वाले विद्युत चलित इंजन पश्चिम बंगाल में स्थित चितरंजन के लोकोमोटिव वर्क्स में बनाए जाते हैं। वाराणसी में डीजल चालित रेल इंजनों को बनाने का कारखाना है। सवारी के डब्बे पेराम्बूर, बेंगलौर और यहाँ देखिए फ्रेंड कपूरथला और कोलकाता में बनाए जाते हैं। मालगाड़ी के डब्बे निजी क्षेत्र तथा रेल कारखानों में तैयार किए जाते हैं। बिहार के पटना जिले के मोकामा में भारत वैगन एंड इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड है, जो रेलवे के लिए वैगन तैयार करता है, वैगन तैयार करता है। मुंगेर ज़िले में जमालपुर में रेलवे का वर्कशॉप है, जो एशिया का सबसे पुराना रेलवे वर्कशॉप है। सारण ज़िले में, सारण ज़िले के छपरा में रेलवे पहिया बनाने का कारखाना और नालंदा ज़िले के हरनौत में सवारी गाड़ी के रेलवे डिब्बे बनाने का कारखाना अभी निर्माणाधीन है। देखिए फ्रेंड्स, आगे देखते हैं मोटर गाड़ी उद्योग। सड़क परिवहन रेल परिवहन की तुलना में अधिक व्यापक है। इस समय मोटर वाहन जैसे truck, bus, car, motorcycle, scooter आदि बड़ी संख्या में निर्मित किए जाते हैं। तिपहिया स्कूटरों के निर्माण में भारत का स्थान प्रथम स्थान है। ट्रैक्टर और साइकिल भी बड़ी संख्या में बनाई जाती है। मोटरसाइकिलों का निर्माण लखनऊ, सतारा, पंकी, कानपुर, अहमदाबाद के निकट अकुर्दी तथा पिंपरी में बनाए जाते हैं। मारुति उद्योग दिल्ली के निकट गुड़गांव, हरियाणा में है। टाटा इंजीनियरिंग एवं लोकोमोटिव कंपनी लि T E L C O Bharat में मध्य तथा भारी व्यापारिक वाहनों के मुख्य उत्पादक है। महिंद्रा एवं महिंद्रा नासिक में स्कॉर्पियो तथा बोलेरो का निर्माण करता है। Tata Nano car company Gujarat में सस्ती कार बनाती है। इसके अतिरिक्त इन उद्योगों का विकास चेन्नई, पुणे, इंदौर, हैदराबाद तथा बेंगलौर में हुआ है। नेक्स्ट है फ्रेंड, देखिए पोत निर्माण उद्योग। इसमें हम लोग को पढ़ना है, आज पोत निर्माण एक बड़ा उद्योग है। इस उद्योग के लिए विशाल पूंजी की आवश्यकता होती है। इस समय देश में पोत निर्माण के पाँच प्रमुख केंद्र हैं, विशाखापत्तनम, कोलकाता, कोच्चि, मुंबई और मंझगांव। ये सभी सार्वजनिक क्षेत्र में हैं। बड़े बड़े आकार के पोत का निर्माण कोच्चि और विशाखापत्तनम में होता है। इसमें क्रमशः लाख, एक लाख टन की डी डब्ल्यू टी तथा पचास हजार टन डी डब्ल्यू टी के जहाज़ बनाए जाते हैं। खाली जहाज़ के वजन को डी डब्ल्यू टी कहते हैं। मंज पोत प्रांगण भारतीय नौसेना के पोतों के निर्माण के लिए बनाया गया है। कोलकाता के निकट डर्नरिज में कर्ष नाव, माल नौकाएँ, निष्कर्ष पोत, तटपोत, जलपोत के प्रयोग में आने वाले डीजल इंजन का निर्माण किया जाता है।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया हुआ है भारी इंजीनियरिंग और यांत्रिक उपकरण उद्योग को यहाँ सब सिंबल से इस डायग्राम में दिखाया गया है। भारी इंजीनियरिंग और यांत्रिक उपकरण उद्योग संकेत से सब दिखाया गया है। अब चौथा है फ्रेंड, वायु उद्योग। देखते हैं कहाँ कहाँ स्थापित है। यह एक नया उद्योग है। यह पूरी तरह सरकार के नियंत्रण में है। इस उद्योग का पहला कारखाना हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट लिमिटेड बेंगलुरु में 1940 में लगाया गया था। इस कारखाने को 1964 में एरोनॉटिक्स इंडिया लिमिटेड के साथ मिलाकर Hindustan aeronautics India limited Bengaluru में बनाया गया, जिसका लोकप्रिय नाम हॉल एच एल है। आज भारत कई प्रकार के छोटे एवं बड़े वायुयानों का निर्माण करता है। भारतीय वायुयानों का प्रयोग इंडियन एयरलाइंस और भारतीय वायुसेना द्वारा किया जा रहा है। भारतीय वायुयानों का प्रयोग अंतः क्षेत्रों में इंडियन एयरलाइन, विदेशी में एयर इंडिया एवं सैनिक क्षेत्रों में उपयोग किया जाता है। आज हम कृषक पुष्पक जेट मिग सुपरसोनिक जेट अपरोधी विमान, वर्ष बम वर्धक हेलीकॉप्टर मिग तथा एक्टो सात सौ छियालीस प्रकार के वायुयानों का निर्माण करते हैं। बंगलुरु, कानपुर, नासिक के निकट ओझर, उड़ीसा में कोरापुट और आंध्र प्रदेश में हैदराबाद में इस उद्योग के प्रमुख केंद्र हैं। नेक्स्ट दिया हुआ है फ्रेंड, देखिए फुटलूज अर्थात तकनीकी एवं श्रमिक दक्षता आधारित उद्योग। इसमें पहला दिया है सूचना प्रौद्योगिकी तथा इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग। इसमें बॉक्स में दिया हुआ है फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं बंगलौर को इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी कहते हैं। इसे सिलिकॉन सिटी भी यानी कि सिलिकॉन नगर भी कहा जाता है। देखिए फ्रेंड्स, हम लोग अब यहाँ से पढ़ते हैं सूचना प्रौद्योगिकी तथा इलेक्ट्रॉनिक का उपयोग। इस उद्योग को ज्ञान आधारित उद्योग भी कहते हैं, क्योंकि इसमें उत्पादन के लिए एक विशिष्ट नए ज्ञान, उच्च प्रौद्योगिकी और निरंतर शोध और अनुसंधान की आवश्यकता रहती है। यह उद्योग जो मुख्यतः सूचना प्रौद्योगिकी यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से संबंधित है, इन इसने देश के आर्थिक ढांचे तथा लोगों के जीवन शैली में बहुत क्रांति ला दिया है। इस उद्योग के अंतर्गत आने वाले उत्पादों में ट्रांजिस्टर से लेकर television, telephone, pager, radar, cellular telecom, laser, जैव प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष उपकरण, कंप्यूटर यंत्र सामग्री, हार्डवेयर तथा प्रक्रिया सामग्री, सॉफ्टवेयर इत्यादि इन्हें उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग भी कहते हैं। इनके प्रमुख उत्पादन केंद्र बंगलुरु, मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, पुणे, चेन्नई, कोलकाता, कानपुर तथा लखनऊ है। इनके अतिरिक्त बीस सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी जो है, बीस सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कॉलम वाला हम लोग पढ़ते चलते हैं। क्या आप जानते हैं कच्चे माल पर आधारित न होने के कारण इलेक्ट्रॉनिक उद्योग को स्वच्छंद यानी कि फुटलूज उद्योग कहते हैं। मतलब कि कच्चा माल यहाँ पे आधारित न होने के कारण इस तरह से बोला जाता है। देखिए फ्रेंड्स, आगे हम लोग पढ़ते हैं। जो सॉफ्टवेयर विशेषज्ञों को एकल विंडो सेवा तथा उच्च आंकड़े संचार हाई डाटा कम्युनिकेशन सुविधा प्रदान करते हैं। इस उद्योग का प्रमुख महत्व रोजगार उपलब्ध कराना है। इसमें रोजगार पाए व्यक्तियों में लगभग तीस प्रतिशत महिलाएँ हैं। पिछले दो या तीन वर्षों में यह उद्योग विदेशी मुद्रा प्राप्त करने में एक महत्वपूर्ण स्रोत बन गया है, जिसका कारण तेजी से बढ़ता व्यवसाय प्रक्रिया बाह्य सूत्रीकरण बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग बीपीओ है। इससे जुड़ी अर्थव्यवस्था को ज्ञान अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, भारत में सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स यहाँ पे सिंबल से दिखाया गया है। देखिए ये सब है, स्टार करके दिखाया गया है सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स। आगे फ्रेंड्स हम लोग पढ़ते हैं। देखिए तैयार वस्त्र एवं पोशाक उद्योग, जो जिसको हम लोग रेडीमेड कपड़ा बोलते हैं, यह उद्योग भारत में हल्के उद्योग के रूप में पूरे देश में फैला हुआ है।